Welcome to G1 Classes. आज का यह वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है जो वनडे एग्जाम की तैयारी करने की सोच रहे हैं या वनडे एग्जाम की तैयारी पहले से ही कर रहे हैं। उनके लिए ये सभी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे जो एग्जाम में आपका साथ देंगे। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। किस धातु की चाकू से काटा जा सकता है, बताइएगा, किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है? तो स्टूडेंट्स एक ऐसा धातु है जो चाकू से भी काटा जा सकता है। ऑप्शन है सोडियम, आयरन, कांसा, पीतल। ये चार ऑप्शन आपके पास है और इसमें से इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको एक ऑप्शन चूज करना है। तो किस धातु को चाकू से काटा जा सकता है बताइएगा। सोडियम, आयरन, कांसा, पीतल, ये चार ऑप्शन आपके पास है। तो इनमें से एक ऑप्शन आपका सही होगा और वह ऑप्शन है option number A, sodium. Sodium एक ऐसा धातु है जिसको चाकू से भी काटा जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सबसे चमकदार ग्रह है? निम्न में से कौन सा सबसे चमकदार ग्रह है? ऑप्शन है पृथ्वी, चंद्रमा, शुक्र, बुध। ये चार ऑप्शन आपके पास है। इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा ग्रह है जो सबसे ज्यादा चमकदार है। तो वह है शुक्र। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, शुक्र, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, हाल ही में कलियाट्टम उत्सव किस राज्य ने शुरू किया? हाल ही में कलियाट्टम उत्सव किस राज्य में शुरू हुआ है? ऑप्शन है केरल, झांसी, मणिपुर या इनमें से कोई नहीं। बताइएगा आपके हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्या केरल है, झांसी है, मणिपुर है या फिर इनमें से कोई भी नहीं है? तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि कलियाट्टम उत्सव जो जिस राज्य ने शुरू किया है वह राज्य है केरल। पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, option number A Kerala. Next है, भारतीय सेना कहां अपना तीन दिवसीय शीतकालीन उत्सव का आयोजन कर रही है? बताइएगा, भारतीय सेना कहां अपना तीन दिवस, तीन दिवसीय शीतकालीन उत्सव का आयोजन कर रही है? ऑप्शन है असम, जम्मू कश्मीर, केरल, झारखंड। ये चार ऑप्शन आपके पास है। चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा आंसर इस क्वेश्चन का सही होगा। क्या असम में, जम्मू कश्मीर में, केरल में या झारखंड में? तो भारतीय सेना जहां पर अपना तीन दिवसीय शीतकालीन उत्सव आयोजित कर रही है वह है जम्मू कश्मीर। तो याद रखिए students, Jammu Kashmir, option number B आपका सही होगा, जम्मू कश्मीर को लॉक कीजिए। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार द्वारा उड़ान योजना शुरू की है? किस राज्य सरकार द्वारा उड़ान योजना शुरू की गई है? तो उड़ान योजना शुरू करने वाले कौन सा राज्य है वो आपको बताना है। ऑप्शन है आपके पास मणिपुर, राजस्थान, उत्तराखंड, बिहार। ये चार ऑप्शन है। चार ऑप्शन में से आपको वह ऑप्शन चूज करना है जो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा।
तो बताइएगा वह कौन सा ऑप्शन है? मणिपुर, राजस्थान, उत्तराखंड, बिहार। तो इन चारों में से वह कौन सा राज्य है जिस राज्य ने क्या किया है, उड़ान योजना शुरू की है? तो वह राज्य है, याद रखिए, बी, राजस्थान। राजस्थान वह राज्य होगा, ऑप्शन नंबर बी है आपका करेक्ट आंसर। यानी कि किस राज्य द्वारा उड़ान योजना शुरू की गई? तो वह की गई है राजस्थान सरकार द्वारा। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार द्वारा मार्च 2022 में वर्ष 2022-23 का बजट पेश किया गया है? देखिएगा, मार्च 2022 में 2022-23 का बजट पेश कर दिया है, वह कौन सा राज्य है, किस राज्य सरकार ने किया है? तो ऐसा किया है, एक राज्य सरकार है, कौन सा राज्य है वह आपको नाम बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, असम, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। तो बताइएगा ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी सरकार ने मार्च 2022 में ही वर्ष 2022-23 का बजट पेश कर दिया? तो वह राज्य है, आपको याद रखना है, वह राज्य होगा आपका हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश आपका ऐसा राज्य है जिस राज्य की सरकार ने मार्च 2022 में वर्ष 2022-23 का बजट पेश किया है। चलिए नेक्स्ट है, मार्च 2022 में आईसीसी महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप का बारहवां संस्करण किस देश में आयोजित किया जाएगा? बताइए, जो मार्च 2022 में आईसीसी महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप होने वाला है उसका बारहवां संस्करण किस देश में आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन है आपके पास रूस, भारत, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड। तो आपको बताना है कि वह कौन सा देश है जो 2022 में आईसीसी महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप का बारहवां संस्करण आयोजित कर रहा है। तो वह देश है, याद रखिए, न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड आपका वह देश है जो 2022 में आईसीसी महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप का बारहवां संस्करण आयोजित करेगा, न्यूजीलैंड। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा स्टूडेंट्स, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा में, राज्यसभा के लिए, राज्यसभा के लिए देखिए दो बार है इसमें, एक काट दीजिएगा। राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री, राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन है? तो राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री के लिए आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें एक, एक ऑप्शन आपको चूज करना है। ऑप्शन है मधुबाला, रेखा, नरगिस दत्त या हेमा मालिनी। तो आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन इनमें से सही है। क्वेश्चन है, राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन है? तो याद रखिएगा वह फिल्म अभिनेत्री हैं नरगिस दत्त। कौन है? Nargis Dutt. Option number C में नरगिस दत्त का नाम है, तो वह नरगिस दत्त होंगी। नेक्स्ट है, पहली बार राष्ट्रीय शासन कब लागू हुआ? राष्ट्रपति शासन है ये, राष्ट्रपति शासन, ठीक है, राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ? तो पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ? 20 जुलाई 1951, 2 जुलाई उन्नीस 8 मार्च 1955 में या 20 जुलाई उन्नीस सौ उनसठ में। तो याद रखिएगा कि पहली बार राष्ट्रपति शासन जो है वो लागू हुआ था, वह हुआ था 20 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन में, और आपका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, 20 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन। पहली बार राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ इक्यावन में 20 जुलाई को लागू हुआ था। नेक्स्ट है, भारत में संविधान संशोधन कितने तरीकों से किया जा सकता है? भारत में संविधान संशोधन कितने तरीकों से किया जा सकता है? आपके सामने ऑप्शन है दो तरीकों से, तीन तरीकों से, चार तरीकों से या फिर एक तरीके से। तो याद रखिएगा, भारतीय संविधान जो है उसमें संशोधन करने के जो तरीके हैं वह हैं चार तरीके। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। चार तरीकों से आपका संविधान में जो है संशोधन किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृहत कथा की रचना किसने की? वृहत कथा की रचना किसने की? चार ऑप्शन आपके पास है, पाणिनि, राधागुप्त, सर्ववर्मन, गुणाढ्य। तो बताइएगा कि कौन है जिन्होंने वृत्त कथा की रचना की थी? तो आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपका ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गुणाढ्य। गुणाढ्य जो है वृहत कथा के रचनाकार हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे राष्ट्रीय तानसेन सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया है? राष्ट्रीय तानसेन सम्मान 2020, तो वह कौन है जिन्हें राष्ट्रीय तानसेन सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया? ऑप्शन है जगदीश शव, जगदीश राव, जगदीश राव है, पंडित मनमोहन दास हैं, पंडित चंद्रभान हैं और पंडित सतीश व्यास हैं। तो याद रखिएगा कि पंडित सतीश व्यास ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें राष्ट्रीय तानसेन सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। भारत में प्रधानमंत्री के ओहदे को क्या माना जाता है? भारत में प्रधानमंत्री के ओहदे को क्या माना जाता है? तो याद रखिएगा आपके सामने ऑप्शन चार दिए गए हैं, मुखिया, कार्यकारी प्रमुख, प्रधान या उप प्रमुख। तो बताइएगा भारत में प्रधानमंत्री के ओहदे को क्या माना जाता है? तो याद रखिए इसको ऑप्शन नंबर बी है, भारत में प्रधानमंत्री के ओहदे को माना जाता है कार्यकारी प्रमुख। क्या माना जाता है? कार्यकारी प्रमुख माना जाता है, इसको याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, कार्यकारी प्रमुख। नेक्स्ट है, अशोक सम्राट किसका उत्तराधिकारी था? अशोक सम्राट किसका उत्तराधिकारी था? तो ऑप्शन है आपके पास मुनरो, आर्यवर्त, चंद्रसेन, बिंदुसार। तो बताइएगा कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा कि सम्राट अशोक किसका उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी था? तो किसका उत्तराधिकारी था? तो वह था Bindusara. Bindusara option number D में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। सम्राट अशोक बिंदुसार का उत्तराधिकारी था।
नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है, भारत में ब्लू सिटी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? भारत में ब्लू सिटी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो ऑप्शन में दिया हुआ है जोधपुर, लखनऊ, बेंगलोर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको एक ऑप्शन बताना है जो इसका करेक्ट आंसर होगा। तो याद रखिएगा, भारत में ब्लू सिटी के नाम से जिस शहर को जाना जाता है उसका नाम है जोधपुर। जोधपुर है ऑप्शन नंबर ए में, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। तो भारत में ब्लू सिटी जोधपुर को कहते हैं। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य की आबादी सबसे ज्यादा है? बताइएगा, भारत के किस राज्य की आबादी सबसे ज्यादा है? क्वेश्चन में आपको दिया गया है, क्वेश्चन काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है आपकी परीक्षाओं के लिए। भारत के किस राज्य की आबादी सबसे ज्यादा है? तो ऑप्शन है आपके पास असम, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश। इन चारों ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन बताना है जो सही होगा। तो याद रखिए वह ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, उत्तराखंड। तो उत्तराखंड ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, इसे लॉक कीजिए। नेक्स्ट है, सात अजूबों में कौन सा अजूबा आगरा में स्थित है? सात अजूबों में कौन सा अजूबा आगरा में स्थित है? ऑप्शन है मीनार, एफिल टावर, ताजमहल, बुर्ज खलीफा। तो याद रखिए कि कौन सा सातवें अजूबों में से, कौन सा सात अजूबों में से एक अजूबा है जो आगरा में स्थित है? तो सबको पता है वह है ताजमहल। ताजमहल आगरा में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ताजमहल। नेक्स्ट है, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? बताइएगा, भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है आपको बतानी है। अरावली पर्वत, हिमालय, कैलाश या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है ऑप्शन कौन सा सही होगा। भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला हम आपको बता दें अरावली पर्वत है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अरावली पर्वत। अरावली पर्वत जो है सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य क्या है? आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य क्या है? स्टूडेंट्स बताइएगा, आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य क्या है? तो स्टूडेंट्स इसमें दिया हुआ है ऑप्शन में दलखंब, कोम्बक, कुचिपुड़ी या इनमें से कोई नहीं। ये चार आपको ऑप्शन दिए गए हैं, आपको सही ऑप्शन चूज करना है कि आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य क्या है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी है कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य है। सी आंसर आपका सही होगा।
फतेहपुर सीकरी की स्थापना का श्रेय किसे जाता है? फतेहपुर सीकरी की स्थापना का श्रेय किसे जाता है? ऑप्शन है हुमायूं, अजीत सिंह, अकबर, नरोजी। तो बताइएगा कि फतेहपुर सीकरी की स्थापना का श्रेय किसे जाता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी है अकबर। अकबर जो है ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें फतेहपुर सीकरी की स्थापना का श्रेय दिया जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, यदि राष्ट्रपति का पद खाली है, यदि राष्ट्रपति का पद खाली है तो उसे कितनी अवधि के अंदर भरना आवश्यक है? तो याद रखिएगा कि ऐसा समय दिया गया है कि राष्ट्रपति का पद यदि खाली है तो उसे इस अवधि के अंतर्गत भरना होगा। तो बताइएगा कि ऑप्शन आपके पास है तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन है चार महीने, तीन महीने, छह महीने या पांच साल। तो याद रखिएगा कि यदि राष्ट्रपति का पद खाली है तो उसे छह महीने, याद रखिए उसे छह महीने के अंतर्गत भरना होगा। छह महीने के अंतर्गत उसे भरना होगा। कोई ना कोई वहां पर छह महीने के अंदर अंदर नियुक्ति होनी चाहिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा, छह महीने। चलिए नेक्स्ट है, राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल होता है। राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल होता है कितना होता है बताइएगा? तीन साल, चार साल, सात साल या छह साल। ये ईयर में दिए गए स्टूडेंट्स, याद रखिएगा। तीन ईयर है, चार ईयर है, सात ईयर है या फिर छह ईयर है। तो याद रखिएगा राज्यसभा के सदस्य का जो कार्यकाल होता है वो छह साल होता है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा, छह साल। ठीक है, छह साल आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारतीय रुपए का पहचान चिन्ह प्रतीक है। भारतीय रुपए का पहचान चिन्ह क्या है? तो याद रखिएगा, देखिए चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो डॉलर दिया गया है, एक ये, ये चिन्ह है, एक चिन्ह आर सर्किल के अंदर है, एक चिन्ह है रुपए का। तो भारतीय रुपए का पहचान चिन्ह क्या है? तो रुपए को हम इस तरीके से लिखते हैं, ये पहचान चिन्ह है रुपए, इस तरीके से लिखेंगे। ठीक है, तो ये भारतीय रुपए का पहचान चिन्ह है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए, भारतीय संसद के उत्तरी सदन को किस नाम से जाना जाता है? भारतीय संसद की ऊपरी सदन को किस नाम से जाना जाता है? तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा, भारतीय सदन के ऊपरी सदन को जाना जाता है किस नाम से, आपको यह बताना है। तो चार ऑप्शन है, राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा या विधान परिषद। तो बताइएगा, चार ऑप्शन आपके सामने है, चारों ऑप्शन में से आपका कौन सा आंसर सही होगा? राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद। तो भारतीय संसद के ऊपरी सदन को किस नाम से जाना जाता है? तो स्टूडेंट्स याद रखिए, वह जाना जाता है विधानसभा के नाम से। किससे? विधानसभा। याद रखिएगा, सॉरी, ये विधानसभा नहीं है, ये गलत हो जाएगा, राज्यसभा के नाम से जाना जाता है, राज्यसभा के नाम से जाना जाता है। सही आंसर आपका ए ऑप्शन है, राज्यसभा, याद रखिएगा राज्यसभा सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, लोकसभा के लिए प्रथम मध्यावधि, लोकसभा के लिए प्रथम मध्यावधि चुनाव किसमें आयोजित किए गए थे? बताइएगा। लोकसभा के लिए प्रथम मध्यावधि चुनाव किसमें आयोजित किए गए थे? तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन में आपको सही जवाब बताना है। ऑप्शन है 1975, 1971, 1985, 1976। सही आंसर क्या होगा आपको बता देना है। तो लोकसभा के लिए प्रथम मध्यावधि चुनाव किसमें आयोजित किए गए थे? तो वह ऑप्शन आपका सही होगा, ऑप्शन नंबर बी 1971 में। 1971 ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर है, इसको लॉक कीजिए, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है, तो ऑप्शन में है आपका उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, वक्ता या इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा, आपको क्वेश्चन दिया गया है कि लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है, तो याद रखिए वह किया गया है वक्ता, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। ऑप्शन नंबर सी लॉक कीजिएगा, वक्ता। नेक्स्ट है, किस भारतीय राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री थी? किस भारतीय राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री थी? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, केरल, सिक्किम। तो याद रखिएगा कि भारत का ऐसा वह राज्य कौन सा है जिसमें पहली महिला मुख्यमंत्री थी? तो वह है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री थी, जो कि भारत का एक राज्य है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, पेपाल ने भारत में जरूरी सेवाओं का भुगतान कब बंद किया? पेपाल ने भारत में जरूरी सेवाओं का भुगतान कब बंद किया? 5 जून 2021, 26 जनवरी 2021, 1 अप्रैल 2021, 10 अप्रैल 2021। तो आपका सही जवाब देना है कि पेपाल जो एक ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन वे था, वहां उन्होंने भारत में जरूरी सेवाओं का भुगतान कब बंद कर दिया? तो वह किया था पांच अप्रैल, सॉरी, एक अप्रैल 2021। 1 अप्रैल 2021 को इन्होंने भारतीय सेवाओं का भुगतान बंद कर दिया। ठीक है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी आप सही लगाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, भारत का पहला thunderstorm research test bed, Bharat का पहला thunderstorm research test bed कौन से राज्य में बनाया जाएगा? बताइएगा कौन से राज्य में बनाया जाएगा? तो वह ऑप्शन है आपके पास, चार ऑप्शन दिए गए हैं, महाराष्ट्र, उड़ीसा, झारखंड, राजस्थान। तो बताइएगा जल्दी से कि भारत का पहला thunderstorm research test bed कौन से राज्य में बनाया जाएगा? उड़ीसा में, महाराष्ट्र में, राजस्थान में, झारखंड में। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही आंसर है, उड़ीसा में। उड़ीसा में भारत का पहला thunderstorm research test bed बनाया जाएगा। बी ऑप्शन सही आंसर है। नेक्स्ट है साइबर सुरक्षा सूचकांक, साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स ने भारत में कौन सा स्थान हासिल किया? साइबर सूचकांक जो सुरक्षा सूचकांक है उसने भारत में कौन सा स्थान हासिल किया है? दसवां, पांचवा, सातवां, ग्यारहवां। तो बताइएगा कि कौन सा स्थान साइबर सुरक्षा सूचकांक ने भारत में अपना हासिल किया है। जल्दी से बताइएगा कौन सा स्थान हासिल किया है। ऑप्शन है आपके पास दसवां, पांचवा, सातवां या फिर ग्यारहवां। तो आपके पास ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, दसवां स्थान प्राप्त किया है, यानी कि भारत में साइबर सुरक्षा सूचकांक ने अपना दसवां स्थान प्राप्त किया है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है अंतरिक्ष स्टेशन पर चीन कितने अंतरिक्ष यात्रियों को भेजेगा? अंतरिक्ष स्टेशन पर चीन कितने अंतरिक्ष यात्रियों को भेजेगा? ऑप्शन है दो, सात, दस, तीन। तो कितने लोगों को भेज रहा है ये आपको बताना है। तो अंतरिक्ष स्टेशन पर चीन कितने अंतरिक्ष यात्रियों को भेजेगा? तो यह आपके सामने ऑप्शन दिया गया है option number D. Option number D है तीन। तीन यात्रियों को भेजेगा अंतरिक्ष स्टेशन में चीन। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है भारत की सबसे लंबी सड़क का नाम बताइए। भारत की सबसे लंबी सड़क JB road, NH type road, GT road या इनमें से कोई नहीं। तो बताइएगा ऑप्शन आपका कौन सा सही होगा। तो भारत की सबसे लंबी सड़क का नाम है GT road. Option number C आपका बिल्कुल सही है, जीटी रोड। जीटी रोड आपका सही आंसर होगा, भारत की सबसे लंबी सड़क, सी ऑप्शन। नेक्स्ट है किस पुरस्कार को भारत का सर्वोत्तम पुरस्कार माना जाता है? ये सभी आपको पता होगा, सभी को आपको पता होगा कि भारत का सर्वोत्तम पुरस्कार क्या है। तो ऑप्शन नंबर एक दिया हुआ है अर्जुन अवार्ड, बी है द्रोणाचार्य अवार्ड, सी है भारत रत्न, डी है सभी। तो देखिए भारत के लिए इंपोर्टेंस तो सभी हैं, लेकिन सबसे सर्वोच्चतम कौन सा है वो आपको बताना है। तो याद रखिएगा option number C Bharat Ratna. Bharat Ratna पुरस्कार जो है भारत का सर्वोच्च पुरस्कार माना जाता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है global electric vehicle outlook. Global electrical vehicle outlook कब जारी किया गया? तो ग्लोबल इलेक्ट्रिकल व्हीकल आउटलुक जो है वो जारी किया गया है 2022, 2021, 2001 या 2000 में। बताइएगा कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा ऑप्शन अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन में हो जाएगा आपका global electrical vehicle index outlook. ठीक है, ग्लोबल इलेक्ट्रिकल व्हीकल आउटलुक कब जारी हुआ था? तो वह जारी हुआ था ऑप्शन नंबर बी आपको दिया गया 2021 में। किसमें? 2021 में, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है बताइएगा। 25 जनवरी, 25 फरवरी, 2 जनवरी या 27 फरवरी। तो स्टूडेंट्स, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है ये सभी को याद होना चाहिए। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है 27 फरवरी को। डी ऑप्शन आपका सही होगा, 27 फरवरी। नेक्स्ट है, ऐसा कौन सा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ? बताइएगा स्टूडेंट्स, ऐसा कौन सा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ है? तो ऑप्शन आपके पास है भारत, चीन, ऑस्ट्रेलिया, जापान। तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा, ऐसा कौन सा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ? वह देश है जापान। डी ऑप्शन आपका सही होगा, जापान ऐसा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ। विश्व में कुल कितने देश हैं बताइएगा, विश्व में कुल देश कितने हैं, उनकी संख्या कितनी है, ये आपको याद होना चाहिए। तो बताइएगा कितने हैं, एक सौ नवासी है, एक सौ पिचानवे है, एक सौ सत्तानवे है या फिर दो सौ है। तो विश्व में कुल देशों की संख्या है एक सौ पिचानवे, एक सौ पिचानवे बताई जाती है कुल देशों की संख्या विश्व भर में। विश्व के किस देश में कोई भी मंदिर नहीं है स्टूडेंट्स बताइए, विश्व के किस देश में कोई भी मंदिर नहीं है, एक भी मंदिर नहीं है, ऐसा कौन सा देश है? तो स्टूडेंट्स वह है सऊदी अरब। सऊदी अरब एक ऐसा देश है इस विश्व में जिसमें एक भी मंदिर नहीं है। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे कठोर कानून वाला देश कौन सा है? तो यह भी आपको पता होगा, सभी स्टूडेंट्स जानते होंगे कि विश्व में सबसे कठोर कानून वाला देश कौन सा है। सऊदी अरब, नेपाल, भारत, जापान। इन चार ऑप्शन में से आपको चूज करना है सही आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा। तो विश्व में सबसे कठोर कानून वाला देश सऊदी अरब है। ये ऑप्शन आपका सही होगा, सऊदी अरब। नेक्स्ट है, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? याद रखिएगा स्टूडेंट्स, शिक्षक दिवस का ये क्वेश्चन काफी बार क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है। तो ऑप्शन आपके पास 2 जून को, 6 सितंबर को, 5 सितंबर को या 6 दिसंबर को। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? स्टूडेंट्स याद रखिएगा, शिक्षक दिवस हम जब बनाते हैं तो वह दिन कौन सा होता है, वह तारीख कौन सी होती है? तो याद रखिएगा 5 सितंबर। 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। 5 सितंबर, 5 सितंबर शिक्षक दिवस, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, जापान पर परमाणु बम कब गिराया गया था? बताइएगा, जापान के हिरोशिमा नागासाकी पर परमाणु बम कब गिराया गया था? किसके द्वारा गिराया गया था? अमेरिका के द्वारा गिराया गया था। और यह गिराया गया था, आपके सामने ऑप्शन है, इन ऑप्शन में से आपको सही आंसर चुनना है। 1947 में, 1945 में, 1942 में या 1978 में। तो याद रखिएगा स्टूडेंट्स, जब जापान में हिरोशिमा नागासाकी पर परमाणु बम अमेरिका द्वारा गिराया गया था, वह ईयर था 1945। 1945 में परमाणु बम जापान पर गिराया गया था, उसके शहर हिरोशिमा नागासाकी में अमेरिका के द्वारा। बी ऑप्शन सही होगा।
नेक्स्ट है, जनरल किस सेना का एक अधिकारी पद है? जनरल किस सेना का एक अधिकारी पद है? ऑप्शन है वायु सेना का, जल सेना का, थल सेना का या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जनरल जो होता है वह थल सेना का आधिकारिक पद है, ठीक है। तो जल जो थल सेना है वह एक आधिकारिक पद होता है जनरल का उसमें, तो जनरल जो है थल सेना का आधिकारिक पद माना जाएगा। सी ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट है, रेल पथ के नैरो गेज की चौड़ाई कितनी होती है? रेल पथ के नैरो गेज की चौड़ाई कितनी होती है? स्टूडेंट्स बताइएगा, रेल पथ के नैरो गेज की चौड़ाई दो छह यानी कि दो मिनट छह सेकंड, तीन मिनट पांच सेकंड, एक मिनट एक सेकंड या पांच मिनट छह सेकंड। तो आपको बताना है कि रेल पथ के नैरो गेज की चौड़ाई कितनी होती है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है दो मिनट छह सेकंड, दो मिनट छह सेकंड ये आपका ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। तो याद रखिएगा दो मिनट छह सेकंड ऑप्शन नंबर ए सही है, रेल पथ के नैरो गेज की चौड़ाई होती है। पृथ्वी पर सबसे बड़ा वृत्त है, पृथ्वी पर सबसे बड़ा वृत्त सागर, महासागर, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा। पृथ्वी पर सबसे बड़ा वृत्त है सागर, महासागर, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा। तो पृथ्वी पर सबसे बड़ा वृत्त कौन सा माना जाता है? ऑप्शन नंबर डी है भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा को पृथ्वी पर सबसे बड़ा वृत्त माना गया है। डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग किस शहर में स्थित है? जलियांवाला बाग किस शहर में स्थित है? इटावा, अमृतसर, इलाहाबाद, झारखंड। इटावा, अमृतसर, इलाहाबाद, झारखंड। तो जलियांवाला बाग किस शहर में स्थित है तो आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, इटावा, अमृतसर, इलाहाबाद, झारखंड। तो जलियांवाला बाग स्थित है ऑप्शन नंबर बी अमृतसर में। ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा, अमृतसर। जलियांवाला बाग अमृतसर में स्थित है। नेक्स्ट है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? स्टूडेंट्स बताइएगा, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? तो ऑप्शन आपके पास हैं लाल बहादुर शास्त्री, जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह या सुभाष चंद्र बोस। तो याद रखिएगा कि जय जवान जय किसान का नारा देने वाले व्यक्ति थे Lal Bahadur Shastri. Option number A आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, लाल बहादुर शास्त्री। भारत का सर्वाधिक शिक्षित शिक्षित राज्य है। भारत का सर्वाधिक शिक्षित राज्य कौन सा स्टूडेंट्स बताइएगा? भारत का सर्वाधिक शिक्षित राज्य सिक्किम, केरल, गोवा, राजस्थान। सिक्किम, केरल, गोवा, राजस्थान। भारत का सर्वाधिक शिक्षित राज्य कौन सा है बताना है। तो याद रखिएगा भारत का सर्वाधिक शिक्षित राज्य कौन सा है? केरल है। याद रखिएगा केरल भारत का सर्वाधिक शिक्षित राज्य है। बी ऑप्शन आपका सही है।
नेक्स्ट है, शरीर के किस अंग में यूरिया बनता है? बताइएगा, शरीर के किस अंग में यूरिया बनता है? तो आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं चार, पित्त में, लीवर में, दिल में, यकृत में। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, सही ऑप्शन आपको बताना है कि शरीर के किस अंग में यूरिया बनता है। तो याद रखिएगा लीवर, लीवर में शरीर का लीवर ऐसा अंग है जिसमें यूरिया बनता है। तो आपके सामने ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, लीवर। लीवर में शरीर का जो सॉरी शरीर का ऐसा अंग है एक लीवर जिसमें यूरिया बनता है, यानी कि लीवर में यूरिया बनता है, याद रखिए। नेक्स्ट है, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है students, very very important. Plassey का युद्ध कब हुआ था? तो प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सैंतीस, सत्रह सौ अठासी, उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस में, ठीक है। तो प्लासी का युद्ध किस में हुआ था, किस सन में हुआ था, याद रखिएगा। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ सैंतीस में प्लासी का युद्ध हुआ था। इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, याद रखिएगा, सी ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में किस तरह के पेड़ों में पत्तियां पाई जाती हैं? राजस्थान के पेड़ों में किस तरह की पत्तियां पाई जाती हैं, ये आपको बताना है। ऑप्शन है चपटी, छोटी, गोल या फिर बड़ी। बताइएगा कौन सा आंसर सही होगा। राजस्थान किस तरह के पेड़ों की पत्तियां के लिए जाना जाता है? तो राजस्थान में किस तरह के पेड़ों की पत्तियां पाई जाती हैं बताइएगा, चपटी, छोटी, गोल या फिर बड़ी। तो याद रखिएगा स्टूडेंट्स, राजस्थान में पेड़ों पर जो पत्तियां पाई जाती हैं वो छोटी पाई जाती हैं, छोटी पत्तियां पेड़ों पर पाई जाती हैं, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, ठीक है। तो ये आपके क्वेश्चन थे जो आज के इस वीडियो में हमने बताए। आपका जो है एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन जरूर मिलेगा स्टूडेंट्स, एक बार वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। वीडियो को देखने में आपका बहुत बहुत फायदा होने वाला है। वीडियो में ऐसे क्वेश्चन दिए गए हैं जो परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं, तो वीडियो को दो से तीन बार देख लीजिएगा, आपके ये सभी क्वेश्चन याद होने चाहिए। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।